चलिए अब यहीं से स्टार्ट, कोई दिक्कत नहीं। अब ग्राफिकली इसको मैं एक्सप्लेन करता हूँ। पैराबोला की डेफिनेशन आपने क्या पढ़ी? पैराबोला देखने के लिए सबसे पहले आपने देखा कि P F by P M, yes. तो ग्राफिकली देखने के लिए अभी हमने क्या देखा, E eccentricity is equals to P F by P M and parabola की eccentricity is equals to 1, so P F upon P M equals to 1, that is P F equal to P M. So if a point P x comma y moving in a plane such that the distance from a fixed point focus कितनी डिस्टेंस डायरेक्ट्रिक्स से डिस्टेंस के इक्वल होती है, तो जो लोकस बनेगा, जो उसका रास्ता बनेगा, जो ट्रेस आउट बनेगा, वो पैराबोला बनेगा। अब इसको ग्राफिकली समझने के लिए चलिए करते हैं कुछ काम। ये मैंने बनाया इसका axis. What is this? This is axis of the conic, और ये है इसकी डायरेक्ट्रिक्स, ये है इसकी डायरेक्ट्रिक्स। चलिए ध्यान से देखिए, ये पॉइंट है P, this point is P x comma Y. बोलो क्लियर है?
Yes sir.
Yes, sir.
ओके ठीक है। और ये पॉइंट P है और यहाँ पर इसका एक वो फिक्स पॉइंट है जिसका नाम फोकस बोलते हैं। इसको S बोल सकते हैं, आप चाहें तो F भी बोल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। इसे आप फिक्स पॉइंट को F बोल दें या S बोल दें, ज़्यादातर S बोलते हैं तो मैं भी S बोलता हूँ। अब आप देखिएगा ये पॉइंट कैसे मूव करेगा, ये पॉइंट किस तरीके से मूव करेगा। अभी मैंने ये पॉइंट यहाँ बनाया था, मैं इस पॉइंट को ग्रीन कलर से लेता हूँ, ठीक है ना। तो पहले ये पॉइंट सपोज यहाँ था, ये देख लीजिए यहाँ था। आइए देखते हैं, तो जब ये यहाँ था तो इसकी S से डिस्टेंस आप ध्यान से देखिए, S से डिस्टेंस कितनी बन रही है, ये है कि नहीं है बोलो।
Yes, sir.
Yes sir.
और इसकी M से डिस्टेंस, इस लाइन से परपेंडिकुलर डिस्टेंस ये है कि नहीं है?
Yes sir.
लगभग
Yes, sir.
Yes, sir.
लगभग लगभग ये बराबर दिख रही हैं कि नहीं दिख रही हैं?
बिल्कुल sir.
Yes.
बिल्कुल। चलिए अब ये पॉइंट थोड़ा सा नीचे आ गया चल करके, गाय चारा चलते चलते नीचे आ गई।
Yes, sir.
अब देखिए S से डिस्टेंस ये हो चुकी है और M से परपेंडिकुलर डिस्टेंस ये हो चुकी है। अभी भी दोनों बराबर दिख रहे हैं कि नहीं दिख रहे हैं?
Almost.
Yes, sir.
ठीक है।
Yes, sir.
अब यदि ये पॉइंट जो है, अगर ये पॉइंट डाउनवर्ड चल करके नीचे की तरफ आ जाता है, सो यदि ये डाउनवर्ड चल करके ऐसे आ रहा है तो ये देखिए अब दोनों डिस्टेंसेस आप देखिए, ये डिस्टेंसेस अभी भी बराबर दिख रही हैं कि नहीं दिख रही हैं?
Sure, sir.
और नीचे आ गया फोकस से डिस्टेंस, क्या डायरेक्ट्रिक्स से डिस्टेंस के इक्वल है?
Yes, sir.
Yes sir.
और नीचे ले आइए, फोकस से डिस्टेंस अभी भी डायरेक्ट्रिक्स से डिस्टेंस के इक्वल है।
Yes, sir.
Yes sir.
और नीचे ले आइए तो फोकस से डिस्टेंस ये है और डायरेक्ट्रिक्स से डिस्टेंस ये है, क्या ये दोनों इक्वल है?
Yes, sir.
Yes sir.
और नीचे जाइए, देखिए अब डिस्टेंस अभी तो कम होना, कम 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 होते हुए अब देखो ये देखिए और ये देखिए, लगातार डिस्टेंस फिर से बढ़ने लग गई है। ये देखिए, और ये नीचे जाएगा तो ये डिस्टेंस ये हो जाएगी और ये डिस्टेंस ये हो जाएगी, मगर हर हाल में दोनों डिस्टेंसेस जो हैं इक्वल रहेंगी, बिकॉज कंडीशन ही है इसेंट्रिसिटी वन रखनी है।
Yes sir.
ये देखिए ये डिस्टेंस यहाँ आ गई, ये डिस्टेंस यहाँ आ गई। बोलो क्लियर?
Yes,
यस सर क्या सर पैराबोला?
Yes sir.
ओके, चलिए अब देखिए इन सभी पॉइंट जो हमको मिले हैं, इन सभी पॉइंट को मिला करके देखिए कि गाय के चारा चलने का स्टाइल क्या है। अगर आप इन सभी पॉइंट को बहुत ही केयरफुली ग्राफ में मिलाएँगे तो ये ज्योमेट्री आपकी तैयार हो रही है। मैं पेन से बना रहा हूँ, बहुत चिकना होता है इसलिए वो थोड़ा सा हिल जाता है। तो इस तरीके की ज्योमेट्री तैयार होगी बच्चों। ये जो ज्योमेट्री दिख रही है, अगर आप बहुत फ्लुएंट बनाओगे तो कुछ इस तरीके की आएगी और ये कहलाता है पैराबोला। बोलो आ गया समझ में?
बिल्कुल।
Yes sir.
यस। तो अगर कोई पॉइंट इस तरीके से मूव करता है कि जितनी इसकी फोकस से डिस्टेंस रहे उतनी ही डायरेक्ट्रिक्स से डिस्टेंस रहे, मतलब P S equal to P M, तो पॉइंट का जो फाइनली ट्रेस आउट बनेगा that will be a parabola. Done?
Yes sir.
Yes.
Yes sir.
तो ये है पैराबोला। अब जानिए पैराबोला के पैरामीटर्स, इसके पूरे अंग जान लीजिए, इसके पार्ट जान लीजिए क्या क्या होते हैं। जो फिक्स पॉइंट होता है वो पैराबोला का फोकस हुआ करता है। ये जो लाइन होती है जिस पे फोकस बैठा होता है उसको हम बोलते हैं एक्सिस ऑफ पैराबोला, क्योंकि अब कोनिक नहीं है, क्योंकि कोनिक की वैरायटी तो होती थी चार, circle, parabola, hyperbola, ellipse, but अब तो पैराबोला बन गया ना, तो एक्सिस ऑफ कोनिक मैं कह रहा था अभी तक, क्योंकि मैं जनरल बात कर रहा था, क्योंकि मैं नहीं जानता था कि तब क्या होगा, तब दैट टाइम मैंने कहा था इसको एक्सिस ऑफ कोनिक, बट अब तो गारंटीड हो गया कि ये पैराबोला है, तो इसका नाम एक्सिस ऑफ पैराबोला। समझ में आया?
Parabola.
एक्सिस ऑफ कोनिक क्या होती है? जिस पे फोकस बैठी होती है। और एक्सिस ऑफ कोनिक डायरेक्ट्रिक्स पर कितने डिग्री होता है? 90 डिग्री होता है डायरेक्ट्रिक्स पर, ये एक्सिस ऑफ कोनिक है। और देखिए बहुत इंपॉर्टेंट बात, आपका पैराबोला जिस पॉइंट पर, आपका पैराबोला जिस पॉइंट पर आकर के एक्सिस को कट करता है बच्चों, वो पॉइंट कहलाता है वर्टेक्स। बोलो हाँ या ना?
Yes sir.
हाँ,
Yes, sir.
Yes sir.
वो पॉइंट कहलाता है वर्टेक्स। तो व्हाट इज वर्टेक्स, लिख लो कॉपी में। वर्टेक्स मतलब कि पैराबोला का कोना। क्या होता है पैराबोला का कोना? वर्टेक्स क्या होता है? जैसे ट्रायंगल में तीन वर्टेक्स होते हैं, तो पैराबोला में केवल एक ही वर्टेक्स होता है। What is vertex? The cut point of The cut point of conic with its axis. अब वो चाहे कोनिक पैराबोला हो तो पैराबोला का वर्टेक्स मिलेगा, एलिप्स हो तो एलिप्स का वर्टेक्स मिलेगा, और हाइपरबोला हो तो हाइपरबोला का वर्टेक्स मिलेगा। जो कट पॉइंट होता है उसको हम बोलते हैं वर्टेक्स ऑफ द पैराबोला। बोलो clear?
Clear sir.
Vertex of the conic, फिलहाल यहाँ पैराबोला है तो वर्टेक्स ऑफ द पैराबोला। चलिए तो जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ये पैराबोला का इंट्रोडक्शन यहाँ पे फिनिश होता है। पहला स्लाइड का स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब इसके बाद हम सेकंड स्लाइड में चलेंगे और पैराबोला की पूरी थ्योरी करेंगे। Done?
Yes sir.
Yes sir.
चलिए सेकंड ले लो भैया, इसका दूसरा वाला पार्ट
Done sir.
और ये थर्ड वाला पार्ट। क्लियर?
Yes sir.
चलिए जी अब स्टार्ट, चलिए जी अब स्टार्ट करते हैं सेकंड पार्ट पैराबोला का, ठीक है ना।
Yes.
यहाँ से अपना जो है पैराबोला का सेकंड पार्ट स्टार्ट हो रहा है। तो अभी हमने देख लिया कि अब हम बनाने क्या जा रहे हैं, तो हमने देख ली कुछ बातें कि पैराबोला का एक्सेस होता है। एक बार मैं फिर से डायग्राम बना देता हूँ। ये सपोज अपना पैराबोला है, तो ये जिस एक्सिस के अक्रॉस सिमेट्रिक होता है that is called axis of parabola. एक पॉइंट यहाँ पर जो बैठा होता है उसको बोलते हैं फोकस, ये फिक्स पॉइंट होता है, ओके। और ये जो होता है that is called vertex of parabola, V is called vertex of parabola. Axis पर परपेंडिकुलर लाइन जो होती है वो कहलाती है डायरेक्ट्रिक्स। अब डायरेक्ट्रिक्स इतना बड़ा लिखना मुश्किल है तो मैंने सीधे G R D I R X, ठीक है बच्चों,
Yes sir.
Yes sir.
Okay. ध्यान से सुनिए, अभी मैंने बताया था कि पैराबोला का हर पॉइंट फोकस से और डायरेक्ट्रिक्स से इक्वल डिस्टेंस पर होता है। तो जो v है वो m का और f का मिड पॉइंट होगा कि नहीं होगा, क्योंकि v की जितनी दूरी f से होगी v की उतनी दूरी m से होगी, हाँ या ना?
Yes sir.
बिल्कुल बिल्कुल सर बिल्कुल।
बिल्कुल।
Yes sir.
तो मतलब जो वर्टेक्स होगा वो डायरेक्ट्रिक्स और फोकस का क्या होता है, मिड पॉइंट, हाँ या ना?
Yes sir.
हाँ सर।
तो लिख लीजिए vertex of parabola is mid point of directrix and focus. ये बहुत काम में आएगा आप लोगों को बाद में।
Yes sir.
चलिए अब पढ़ते हैं हम लोग बच्चों स्टैंडर्ड फॉर्म ऑफ पैराबोला। हमारे जो सिलेबस में जो स्टैंडर्ड फॉर्म है, पैराबोला तो वैसे हजारों लाखों करोड़ों हो सकते हैं, मगर हमें कुछ चुनिंदा पैराबोला हमारे सिलेबस में पढ़ने हैं, वो कहलाते हैं स्टैंडर्ड फॉर्म ऑफ पैराबोला। तो हेडिंग डाल लीजिए स्टैंडर्ड फॉर्म ऑफ पैराबोला।
चलिए, हमें कैसे पैराबोला पढ़ने हैं, हमें कैसे पैराबोला पढ़ने हैं? हमें ऐसे पैराबोला पढ़ने हैं जिनके जो वर्टेक्स हैं ओरिजिन है। क्या है वर्टेक्स बच्चों?
ओरिजिन।
ओरिजिन मतलब जीरो जीरो। तो वर्टेक्स ओरिजिन वाले हमको पैराबोला पढ़ने हैं, और जिनके जो एक्सिस हैं और जिनके एक्सिस ऑफ पैराबोला हैं, जिनके एक्सिस ऑफ पैराबोला हैं वो या तो एक्स एक्सिस हैं या तो वो वाई एक्सिस है। हमारे सिलेबस में दो टाइप के पैराबोला हैं।
सर।
हाँ बेटा बोलो।
सर अगर वर्टेक्स उनकी ओरिजिन पे है तो फोकस भी ओरिजिन पे होना चाहिए।
नहीं होगा, वर्टेक्स पीछे होता है वो फोकस से भैया, फोकस तो आगे होता है ना वर्टेक्स से।
तो फिर इक्विडिस्टेंट कैसे होगा?
देखना अभी होगा भैया, मैंने डायरेक्ट्रिक्स की बात कही है, मैंने ये थोड़ा ना कहा कि ये वाई एक्सिस है, लाइन पीछे खसक जाएगी ना,
अरे हाँ ठीक है ठीक है ठीक है।
है ना। चलो देखना अभी। तो वर्टेक्स ओरिजिन है और एक्सिस या तो एक्स एक्सिस है या तो एक्सिस वाई एक्सिस है। ठीक है बच्चों, चलें।
Yes sir.
तो देखिए पह, पहला पैराबोला बनाते हैं।
Yes sir.
चलिए तो बना लीजिए कोऑर्डिनेट एक्सिस बच्चों, ये है वाई एक्सिस और ये है एक्स एक्सिस और ये हमारा मिल गया ओरिजिन। कंडीशंस अप्लाई है कि जो पैराबोला हमें बनाना है वो उसका वर्टेक्स क्या होना चाहिए, ओरिजिन होना चाहिए। तो ये पहले टाइप का टिपिकल पैराबोला जिसका एक्सिस है एक्स एक्सिस। तो यहाँ पर एक्सिस ऑफ पैराबोला क्या है बेटा, एक्स एक्सिस। कौन सा X axis?
Yes.
Positive X axis है कि नहीं है?
Yes sir.
चलिए अब आपको सबको पता है कि जो फोकस होती है वो एक्सिस पे ही होती कि नहीं होती, बताओ।
होती है।
तो यहाँ पे इसकी फोकस मान लो एस, तो ये कितनी डिस्टेंस होगी, समथिंग कुछ ना कुछ तो होगी ना बेटा।
बिल्कुल।
इस डिस्टेंस को मान लेते हैं ए कॉमा जीरो, तो इस वाले फोकस का नाम क्या होगा, ये फोकस क्या होगी, A comma zero.
Yes sir.
Clear?
Zero.
और जितना आगे फोकस होता है उतना ही पीछे क्या जाती है, डायरेक्ट्रिक्स।
Yes sir. डायरेक्ट्रिक्स।
यस, तो ये बन गई आपकी डायरेक्ट्रिक्स। क्लियर?
बिल्कुल सर।
तो अगर ये coordinate plus A comma zero है तो ये वाला कोऑर्डिनेट क्या होगा, minus A comma zero. Done?
Yes sir.
हाँ, क्यों भैया होगा गर्ल्स बताओ, अगर ये Coordinate ए कॉमा जीरो है तो ये वाला कोऑर्डिनेट क्या होगा, minus A comma zero.
Yes sir.
Clear?
Yes sir.
हम्म, तो ये कोऑर्डिनेट होगा प्लस ए कॉमा जीरो, तो ये कोऑर्डिनेट होगा माइनस ए कॉमा जीरो। ठीक है ना। ये हमारे पास बन गया पैराबोला बन गया है, ये इसका वर्टेक्स है। मैं बोलूंगा भैया इसका वर्टेक्स क्या है, आप लोग क्या जवाब देंगे, जीरो कॉमा जीरो। मैं बोलूंगा इसकी फोकस क्या है, तो आप क्या जवाब देंगे, ए कॉमा जीरो।
A comma zero.
मैं बोलूंगा इसकी डायरेक्ट्रिक्स का फुट क्या है, एम क्या है, foot of directrix.
Foot of directrix. तो आप बोलेंगे sir minus a comma zero, और मैं बोलूँगा डायरेक्ट्रिक्स का इक्वेशन क्या है, तो नाइन्थ क्लास अच्छे से पढ़े होगे तो डायरेक्ट्रिक्स का इक्वेशन भी बता लोगे।
यस सर।
ये एक्स एक्सिस के वाई एक्सिस के पैरेलल है और एक्स में माइनस ए यूनिट पीछे है, तो इसका इक्वेशन होगा x equal to minus a, है ना, क्योंकि एक्स में माइनस ए पीछे है, वाई तो इसका बदलता जाएगा, एक्स बट फिक्स रहेगा, तो इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिक्स क्या होगा, x equal to minus a और you can say x plus a equal to zero.
बिल्कुल सर।
बोलो क्लियर?
क्लियर।
<clears throat> कहो प्रियांशी, क्लियर हो गया?
Yes sir.
चलो स्क्रीनशॉट ले लो बेटा, ये पहला पैराबोला था।
Done sir.
हम्म, अब इस पैराबोला का हमें बनाना है इक्वेशन। क्या बनाना है बेटा?
इक्वेशन।
इक्वेशन बनाना है। ये इस पैराबोला का इक्वेशन बनाना है। चलिए इक्वेशन बनाने के लिए हमें लाना पड़ेगा मूवेबल पॉइंट को। नारद मुनि हाजिर हो गए, पी एक्स कॉमा वाई, ये घूमते रहते हैं। तो कंडीशन क्या है? कंडीशन ये है कि जितनी फोकस से दूरी होगी उतनी ही डायरेक्ट्रिक्स से दूरी होगी। बोलो यस और नो।
Yes sir.
चलिए तो फोकस से दूरी कर निकाली जाए, ये है फोकस से दूरी, डिस्टेंस फॉर्मूला जिंदाबाद। भैया फोकस से दूरी निकलेगी x माइनस ए का स्क्वायर प्लस y माइनस जीरो का square. Okay,
Yes sir.
this is distance from the focus. Now directrix से डिस्टेंस क्या है? अब डायग्राम पे मत जाना कि सर आपकी तो डिस्टेंस इक्वल नहीं है, मैंने कौन सा नाप जोप करके बताया, मैं तो अब थ्योरेटिकली आपको पढ़ा रहा हूं। डायरेक्ट्रिक्स से दूरी क्या होगी बेटो, ये होगी कि नहीं होगी बताओ।
सही बात। ओ
Yes sir.
अब बिना सॉल्व करे डायरेक्ट्रिक्स से मेरे को डिस्टेंस बता सकते हो इसकी, इस पॉइंट की, बिना सॉल्व करे, बिल्कुल बेसिक आइडिया लगा करके, इसकी यहां से लेकर के यहां तक की डिस्टेंस क्या होगी?
यस सर। माइनस में हो जाएगी।
काय को होगी माइनस में, डिस्टेंस कभी निगेटिव होती नहीं है।
नहीं नहीं ऐसे डिस्टेंस
सर टू ए।
गलत, रॉन्ग। चलो देखो से, देखो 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 देखो, यहां से लेकर के यहां तक ये डिस्टेंस x नहीं है क्या?
जीरो से ए तो टू एक्स हो जाएगी।
अरे काहे को टू एक्स हो जाएगी। यहां से लेकर के यहां तक की डिस्टेंस x है कि नहीं है?
है।
Yes sir.
और यहां से लेकर के यहां तक की डिस्टेंस a नहीं है क्या?
है।
तो x प्लस ए टोटल नहीं होगा भाई।
Yes.
तुम्हें तुम्हें
तो सर ए एक्स के बराबर नहीं होगा क्या?
a प्लस एक्स क्यों, क्यों, क्यों होगा?
ए माइनस एक्स के बराबर।
अब मैं, मैं, मैं यहाँ पे मूवेबल पॉइंट, मेरी गाय चारा चरते चरते यहां पर आ गई, तो क्या a के बराबर हो जाएगा? ये किसने कहा x a के बराबर होगा?
ये भी ठीक है, सही बात, सही बात, ठीक है सर।
X a के बराबर केवल एक पॉइंट पे होगा जिस समय बिल्कुल ये ऊपर बैठेगा, हाँ या ना?
एक्स प्लस ए होगा। हाँ। बिल्कुल समझ गया सर, ठीक है।
तो आप तो नॉर्मल डिस्टेंस निकालो ना भैया, यहाँ का ये कोऑर्डिनेट यहाँ तक की डिस्टेंस कितनी है, x है इधर तक की, क्योंकि ये कोऑर्डिनेट का नाम है ही x है, और पीछे आपने एक्सेस के पीछे a ट्रेवल किया है, तो टोटल डिस्टेंस कितनी होगी, x plus a, yes और नो?
हाँ sir. Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
हाँ, पक्का क्लियर हुआ कि उड़ गया उड़ गया है तो फिर से पूछो।
नहीं क्लियर सर, डायग्राम देख के कंफ्यूज हो गए सर।
ओके ओके, तो ये क्या होगा, x प्लस ए, ठीक है ना।
ए।
चलिए स्क्वायर कर दीजिए दोनों तरफ का, यहाँ रूट नहीं लगेगा क्योंकि ये डिस्टेंस x प्लस ए ही है। चलो सॉल्व करो बेटा इसको, या स्क्वायर कर दो। चलो स्क्वायर करते हैं, टुक टुक टुक, स्क्वायर करिए। स्क्वायर करेंगे तो रूट हट जाएगा, x माइनस ए का होल स्क्वायर प्लस क्या आएगा, y square equal to x plus a का होल स्क्वायर। क्लियर?
बिल्कुल सर।
तो x square plus a square minus two a x plus y square equal to x square plus a square plus two a x. Agree?
Agreed.
A square से a square cancel, x square से x square cancel, y square अकेला बैठेगा और टू ए एक्स इस तरफ भी आ जाएगा, two a x plus two a x. बोलो क्या निकला पैराबोला का पहला equation?
Y square equal to four a x.
Four a x. Note कर लीजिए बच्चों, ये पहला स्टैंडर्ड फॉर्म का इक्वेशन निकला है y square equal to four a x. Clear?
Yes sir.
Hmm, note कर लीजिए, ये पहला इक्वेशन है y square equal to four a x.
Yes.
Yuvraj जाओ मोबाइल लेकर के आओ, लेके आओ, अब मिल जाएगा, जाओ। और इसको बंद करो, बैक करो इसको, पहले पैक करो इसको। कोई दिक्कत बच्चों इसमें?
No sir.
ठीक है,
No sir.
No sir.
ठीक है। तो ये बेटा पहला इक्वेशन है इसका, स्टैंडर्ड फॉर्म पैराबोला हमारा जो है पहला इक्वेशन है y square equal to four x. आपके कॉन्फिडेंस के लिए मैं आपको पहला ही क्वेश्चन करवा देता हूं, ठीक है ना। आप कहेंगे हाँ सर मजा आ गया, फूल के कुप्पा हो जाएँगे। देखिए पहला question, find the coordinate of the focus, axis of the parabola, equation of the directrix and length of the latus rectum for the parabola y square equal to twelve x. मतलब इक्वेशन दिया है और आपको इसकी पूरी जन्म कुंडली बनानी है। फोकस भी चाहिए है, एक्सिस भी चाहिए है, इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिक्स भी चाहिए है, लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम मैंने आपको नहीं सिखाई है तो नहीं बताऊंगा, बाकी चीजें मैं आपको बता देता हूं। चलिए ठीक है ना, आपको देख करके लगेगा हाँ हमें पैराबोला बनने लग गया। देखिए जी, जो पहला आपका इक्वेशन यहां पे दिया गया है, इसको मैं न्यू पेज में लेता हूं, नंबर वन, यस, पैराबोला दिया गया है बच्चों, वो दिया गया है y square equal to twelve x. बोलो हाँ,
यस सर
हाँ तो y square equal to twelve x का इक्वेशन है।
Yes sir.
Y square equal to twelve x का इक्वेशन है। हमने किसी जमाने में एक स्टैंडर्ड फॉर्म पढ़ा था, y square equal to four a x. बोलो हाँ या ना?
बिल्कुल सर।
Yes sir.
ये y square equal to four a x में जो है हमारी फॉर्म इस तरीके से बना करती थी। तो यहाँ पर फोर ए की प्लेस कौन लेके बैठा है? ट्वेल्व लेके बैठा है। बोलो यस और नो।
हाँ सर।
तो यहाँ पर फोर ए की प्लेस ट्वेल्व लेके बैठा हुआ है, मतलब four a equals to twelve, मतलब ए इक्वल्स टू कितना आ गया बेटा?
थ्री
थ्री।
Three.
थ्री आ गया?
यस सर
यस। तो y square equal to four a x जब मैंने बनाया था तो उसका फोकस हुआ करता था a comma zero.
Yes sir.
Yes और नो?
हाँ सर।
तो यहाँ पर फोकस क्या होगा? थ्री कॉमा ज़ीरो,
ज़ीरो.
ठीक है ना। यहाँ पे जो इसकी एक्सेस है वो है एक्स एक्सेस, पहले भी होती थी इसकी एक्सेस एक्स एक्सेस, और अभी भी इसकी एक्सेस क्या होगी? एक्स एक्सिस। यस और नो?
Yes sir.
हाँ, क्योंकि ये एक्स एक्सिस की पॉजिटिव डायरेक्शन में जा रहा है। अब देखिए यहाँ पर क्योंकि इसकी फोकस यहाँ से ए यूनिट आगे है तो इसकी फोकस यहाँ पर ए यूनिट पीछे होगी, ये सॉरी डायरेक्ट्रिक्स इसकी ए यूनिट पीछे होगी।
Directrix.
ओके, तो यहाँ पर इसकी फोकस कितनी है? थ्री पे है। तो डायरेक्ट्रिक्स ये वाला पॉइंट ए कॉमा ज़ीरो होता था, तो ये वाला पॉइंट क्या होता था?
Yes sir.
Minus a comma zero. So अगर ये पॉइंट थ्री कॉमा ज़ीरो है तो बोलो जो ये वाला पॉइंट क्या होगा?
Minus three.
Minus three comma zero.
Minus three comma zero. और वर्टेक्स तो सब लोग जानते हैं कि इस टाइप का कोई भी पैराबोला हो उसका वर्टेक्स क्या होता है? ज़ीरो कॉमा ज़ीरो। क्लियर?
बिल्कुल।
Yes sir.
चलिए, तो हमने वर्टेक्स का आंसर लिखा, कुंडली का पहला पॉइंट ज़ीरो कॉमा ज़ीरो, कुंडली का दूसरा पॉइंट लिखा जो उसने पूछा एक्सिस क्या है, तो एक्सिस है एक्स एक्सिस, और मैथ्स में एक्स एक्सिस का इक्वेशन आपने नाइन्थ क्लास में पढ़ा होगा y equal to zero. Then इसके बाद फोकस पूछी गई है कि फोकस क्या होगी, तो फोकस आ गई है three comma zero. Clear?
Yes sir.
And equation of directrix है, तो मैंने बताया था x equal to minus a पर है, तो इक्वेशन होता है x equal to minus a. Clear?
Yes sir.
Yes sir.
तो x equal to minus a equation हुआ करती है, तो यहां पर इक्वेशन ऑफ जो डायरेक्ट्रिक्स बनेगा
X is equal to minus.
x equal to कितना? माइनस थ्री, मतलब x plus three equal to zero. Clear?
Yes sir.
Yes sir.
चलिए तो नोट कर लीजिए equation of directrix x plus three equal to zero. Clear है ना?
Yes sir.
Yes sir.
Yes तो इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिक्स, तो हमने सारी बातें निकाल ली हैं। इस डायरेक्ट्रिक्स का इक्वेशन कहलाएगा x plus three equal to zero, यानी x equal to minus three, x plus three equal to zero. तो डायरेक्ट्रिक्स आ गई, फोकस आ गया, वर्टेक्स आ गई, एक्सिस पता चल गया, सब कुछ पता चल गया है। लेटस रेक्टम मैंने आपको अभी नहीं बताया है, लेटस रेक्टम भी मैं आपको निकलवा देता हूं यहीं के यहीं। लेटस रेक्टम क्या होती है? फोकस से जाने वाली परपेंडिकुलर लेंथ को बोलते हैं लेटस रेक्टम। ये देखिए, ये जो लेंथ है, ये जो साइड है, ये फोकस से जा रही है और एक्सिस ऑफ कोनिक के परपेंडिकुलर है। मतलब जितना पीछे वर्टेक्स से थी कौन डायरेक्ट्रिक्स, उतना आगे वर्टेक्स से कौन है लेटस रेक्टम। बोलो यस और नो?
Yes sir.
Okay, तो लेटस रेक्टम का एक्स कोऑर्डिनेट क्या है बेटा, ए है कि नहीं है? बोलो।
है।
तो इसके जस्ट ऊपर चले जाओगे तो एक्स कोऑर्डिनेट कितना होगा, ए, हाँ या ना?
बिल्कुल।
जस्ट नीचे आ जाओगे तो एक्स कोऑर्डिनेट कितना होगा, ए। क्लियर ना?
यस सर, बिल्कुल।
मगर वाई कोऑर्डिनेट हमको पता करना पड़ेगा। कैसे पता करेंगे? इक्वेशन ऑफ पैराबोला के आ जाओ। पैराबोला का इक्वेशन है y square equal to four a x, हाँ या ना?
हाँ।
इस पॉइंट पर पैराबोला का एक्स कोऑर्डिनेट क्या है, ए है। So I can write four a multiplied by a equal to y का स्क्वायर, क्योंकि यहां पर पैराबोला की पोजीशन में कौन बैठा है, ए बैठा हुआ है। okay, So
Yes sir.
Yes sir.
Y square equal to हो गया four a square, so y equal to under root four a square हो गया। तो फोर का रूट आएगा टू और ए स्क्वायर का रूट आएगा ए और आएगा साइन प्लस और माइनस, क्योंकि y का एक कोऑर्डिनेट आएगा पॉजिटिव टू ए और y का एक कोऑर्डिनेट आएगा negative two a.
Negative two.
Negative two है।
एग्जैक्टली। तो यहां पर y के दो कोऑर्डिनेट हो गए, एक हो गया प्लस टू ए, एक हो गया माइनस टू ए। दो कोऑर्डिनेट हो गए प्लस टू ए और माइनस टू ए। अगर मैं लेंथ की बात करूं तो टू ए ही काउंट होगी ऊपर और नीचे भी टू ए काउंट होगी। कोऑर्डिनेट तो साइन के हिसाब से आता है, मगर y की लेंथ नीचे भी कितनी बनेगी, टू ए, और ऊपर भी कितनी बनेगी, टू ए। बोलो यस और नो?
Yes sir.
हाँ, तो इनके कोने के नाम रहते हैं, ऊपर वाले को एल बोलते हैं और नीचे वाले को बोलते हैं एल डैश। क्या बोलते हैं? L dash.
L dash.
तो एल एल डैश की कोई मुझे लेंथ बता दो कितनी होगी, how much it is?
Four Four A.
Four A, बिल्कुल सही। L L dash की लेंथ जो होगी four a, and this length is called length of latus rectum.
Four eight.
तो ये जो लेंथ है कहलाएगी, this is called length of latus rectum four a. ये लेटस रेक्टम की लेंथ है। ऊपर भी टू ए, नीचे भी माइनस टू ए, और ये टोटल लेंथ बनेगी L L dash equals to four a. Okay, तो length of latus Rectum four a हो गई है।
Yes.
तो यहां पर पूछेंगे कि भैया लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम क्या होगी, L L dash equals to four multiplied by a, मतलब आंसर कितने यूनिट, Twelve unit. Clear है?
Yes sir.
मतलब सीधी बात करी जाए तो सर जी आपने जो इक्वेशन लिखा था y square equal to four a x, तो इसका ये जो पहला वाला पार्ट होता है जो f के साथ चिपका रहता है x के साथ, वो एक्चुअली लेटस रेक्टम ही तो होता है।
Yes, sir.
तो आपने जो इक्वेशन दिया था वो दिया था y square equal to twelve x, तो x के साथ कौन चिपका था? ट्वेल्व, हाँ या ना?
Yes sir.
Yes, sir.
तो ट्वेल्व वो क्या है, Latus rectum की लेंथ ही तो है।
Yes, sir.
ओके
Yes sir.
चलिए तो ये हो गई लेटस रेक्टम की length. Done, any problem?
Done, sir.
Yes sir.
चलिए
No, sir.
No sir.
चलिए तो ये हो गई लेटस रेक्टम की लेंथ। अब आपको हम बता रहे हैं लेटस रेक्टम की लेंथ के बाद में आपको अब चार टाइप के पैराबोला बच्चों डिजाइन करने हैं और चारों की जन्म कुंडली आपको बनानी है। जन्म कुंडली में क्या-क्या लिखना है, मतलब चारों के पूरे पैरामीटर आपको बनाने हैं। क्या-क्या लिखना है पैराबोला का मैं एक बना के दिखाई देता हूं, आपको सब कुछ लिखना है। ये मैं एक जो मैंने बनाया है वो मैंने आपको बना दिया है, आपको सब कुछ लिखना है। पहला कुंडली में लिखना है आपको वर्टेक्स, तो वर्टेक्स सबका जीरो जीरो है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। Then इसके बाद लिखना है आपको एक्सिस, तो एक्सिस में आपको लिखना है पॉजिटिव एक्स एक्सिस या नेगेटिव एक्स एक्सिस। ओके, तो फिलहाल यहाँ पॉजिटिव एक्स एक्सिस है, इक्वेशन बनेगा y इक्वल टू जीरो, ठीक है ना। Then इसके बाद फोकस आपको बनानी है, तो फोकस अगर इसकी तरफ है एक्स एक्सिस की तरफ तो a इक्वल टू जीरो, तो focus equal to a comma zero. Then इसके बाद आपको बनानी है इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिक्स, तो यहाँ वाला पॉइंट क्या बनेगा, माइनस ए कॉमा जीरो बनेगा और इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिक्स बनेगा x equal to minus a. इसको आप ये भी लिख सकते हैं x plus a equal to zero. बोलो क्लियर?
Yes sir.
Yes, sir.
Then इसके बाद आपको बताना है लेटस रेक्टम के कोने L और L डैश लिखने हैं। तो L के कोऑर्डिनेट बनेंगे बच्चों a कॉमा टू ए और L डैश के कोऑर्डिनेट बनेंगे a comma minus two a. बोलो यस और no?
Yes sir.
A comma two a and a comma minus two a. Then इसके बाद आपको बनानी है लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम, यानी कि एल एल डैश की लंबाई that will be equals to four a. Okay,
बिल्कुल सर।
तो ये कुंडली बनके तैयार है। जल्दी से फोटो ले लो कुंडली की, पैराबोला की कुंडली बन चुकी है, फोटो ले लो इसकी।
Yes sir.
Yes, sir.
डन।
Yes sir.
चलो तो ये हो गया। अब आपको मैं कुछ पैराबोलास दे रहा हूँ, वो अभी आपको बना करके मेरे को दिखाने हैं, उनके सब के इक्वेशन बनाने हैं। हाँ, इसका इक्वेशन लिखना मैं भूल गया, इस वाले पैराबोला का इक्वेशन होता है y square equal to four a x, ये होता है इस पैराबोला का equation y square equal to four a x. अब आपको तीन पैराबोला और बनाने हैं, ठीक है ना। कौन कौन से पैराबोला बनाने हैं? अभी आपने देखा था पॉजिटिव एक्स एक्सेस में, अब आपको जो पैराबोला बनाना है बच्चों वो नेगेटिव एक्स एक्सेस का बनेगा, ये बनेगा नेगेटिव एक्स एक्सेस का। फर्क क्या आ जाएगा, इस बार इसकी फोकस नेगेटिव हो जाएगी, मतलब माइनस ए कॉमा जीरो। अब ये नेगेटिव एक्स एक्सेस में खुलेगा। तो मुझे इसका इक्वेशन बना करके दिखाइए, पूरी कुंडली बना करके दिखाइए। देन इसके बाद जो आपका अगला पैराबोला रहेगा बच्चों वो पॉजिटिव वाई एक्सेस में खुलेगा ऊपर की तरफ, मतलब इसकी जो फोकस हो जाएगी वो क्या हो जाएगी, जीरो कॉमा ए। यस और नो?
Yes sir.
और जो लास्ट पैराबोला रहेगा वो डाउनवर्ड खुलेगा, तो उसकी इक्वेशन हो जाएगी क्या, zero comma minus a.
Yes sir.
Yes, तो इसका इक्वेशन क्या बनेगा, आप जब इक्वेशन बनाएंगे तो ये बनेगा y square equal to minus four a x, इसका इक्वेशन बनेगा x square equal to four a y, इसका इक्वेशन बनेगा x square equal to minus four a y. ठीक है, क्लियर?
Yes sir.
चलिए बनाइए। फर्स्ट वाला बना करके देखिए,
आ गया सर।
आ गया?
फर्स्ट का आ गया।
फर्स्ट का आ गया, ओके। क्लियर है?
Yes sir.
सारी जन्म कुंडली बना करके दिखा दीजिए, फर्स्ट वाले की, सेकंड वाले की, थर्ड वाले की, फोर्थ वाले की, सबकी। फिर हम पूछते हैं।
सर ऐसा हो सकता है कि सबकी लेटस ऑफ रेक्टम एक ही आ जाए?
लेटस रेक्टम की लेंथ सेम आएगी सबके लिए, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट आएगी same.
Yes sir.
Latus rectum की लेंथ सबके लिए सेम आएगी, four A four A four A four A. क्यों कल तुम वो किए थे, वो कहाँ है उसका वो?
Done, third one doing.
चलिए ठीक है, एक बार देख लीजिए, मैं फर्स्ट वाला करवा देता हूँ बच्चों, एक बार आप लोग फिर से देख लीजिए। सेकंड वाला मैं करवा देता हूँ, इक्वेशन निकालना। बेटा सेकंड वाले का वर्टेक्स है जीरो कॉमा जीरो, बोलो यस और नो।
Yes sir.
Yes sir.
अगर माइनस ए पीछे इसकी फोकस है तो डायरेक्ट्रिक्स यहाँ पर आएगी जो होगा a comma zero, agree?
Agreed sir.
Yes, तो डायरेक्ट्रिक्स यहाँ पर ए कॉमा जीरो पर होगा। ओके, अब चलिए इसको सॉल्व करने के लिए मैं यहाँ पर कोई पॉइंट मान लेता हूँ पी एक्स कॉमा वाई। तो कंडीशन होती है P F equal to P M, मैंने फोकस एस ले लिया, मैंने फोकस को P S equal to P M, तो फोकस से डिस्टेंस इसका पी एस निकलेगा। चलिए लगाइए फॉर्मूला, क्या होगा, x minus A minus minus क्या हो जाएगा, प्लस ए का square, x two minus x one, y two minus y मतलब वाई माइनस जीरो का स्क्वायर। बोलो यस और नो।
Yes sir.
Yes.
अक्षर यहाँ से लेकर के यहाँ तक की डिस्टेंस कितनी होगी, जुगाड़ लगा के बताओ।
सर होगी इतनी होगी ए
हम्म
X plus A.
X plus A नहीं होगी, ए माइनस एक्स होगी। पूछो क्यों?
हाँ। क्यों?
देखो ध्यान से, बहुत ध्यान से देखो भैया, यहाँ का ए तो पॉजिटिव है, बोलो हाँ,
हाँ।
और इधर जा रहे हो तो डिस्टेंस तो बढ़ ही रही है, यस और नो?
बढ़ी रही है बिल्कुल सर।
अब कोऑर्डिनेट के हिसाब से इधर का x तो निगेटिव होगा ना, हाँ या ना?
अच्छा तो ए प्लस माइनस एक्स, ठीक है, ए माइनस एक्स।
तो नहीं, हाँ हाँ, a प्लस माइनस एक्स, तो x खुद में निगेटिव है तो उसको प्लस करने के लिए अपन को माइनस करना पड़ेगा, समझ में आया ना?
हाँ सर। बिल्कुल सर।
तो यहाँ पे a तो है ही बच्चों, बट इधर की तरफ आप मूव कर रहे हो तो x ऑलरेडी निगेटिव है, तो उसको प्लस बनाने के लिए आपको यहाँ पे माइनस लगाना पड़ेगा। क्लियर हुआ?
क्लियर।
Yes.
समझ में आया सबको कि नहीं आया?
Yes.
आ गया।
यस, ठीक है। स्क्वायरिंग बोथ साइड कर दो बच्चों, स्क्वायरिंग करोगे तो x प्लस ए का होल स्क्वायर प्लस y का square equal to a minus x का होल स्क्वायर, इसको ओपन करो, x square plus a square plus two a x equal sorry plus y square equal to a square plus x square minus two a x. X square से ए स्क्वायर, एक्स स्क्वायर से ए स्क्वायर कैंसिल, केवल वाई स्क्वायर बचा। यहाँ पे minus two a x minus का टू ए एक्स, आंसर कितना हो गया? Minus four a x. Clear?
X बिल्कुल सर।
So answer आ गया बच्चों y square equal to minus four a x.
Yes, sir.
और चश्मा लगा करके देखो तो एक्चुअली ये जो बैठा हुआ है ये है y square equal to four, वो माइनस एक्चुअली फोकस वाला माइनस है जो खुद माइनस लेके बैठा है, four minus A into x.
हाँ।
वो कलाकारी पूरी फोकस के पॉइंट की है, समझ में आया?
बिल्कुल सर, आ गया सर।
नोट कर लीजिए y square equal to four minus a x या माइनस फोर ए एक्स,
यस सर।
ठीक है। तो अब देखिए यदि बात की जाए सारी, हाँ बेटा बोलो बोलो अक्षत।
Sir sir first line explain कर दीजिए एक बार।
पहली लाइन मतलब P S equal to P M,
sir उसके बाद।
उसके बाद x प्लस ए का square plus y minus zero का square equal to a minus x. ये तो डिस्टेंस फॉर्मूला से लेफ्ट, हाँ ए माइनस एक्स बता देता हूँ।
सर ए माइनस एक्स समझ में नहीं आया।
देखो यहाँ तक की डिस्टेंस क्या थी, ए थी, हाँ या ना,
Yes sir.
ए थी इस तरफ की डिस्टेंस। अब इधर आपको कुछ ना कुछ ऐड करना है, इधर कुछ ऐड करना है, तो अगर मैं डायरेक्ट ऐड करता तो x का बताओ सेकेंड क्वाड्रेंट में x क्या होता है, निगेटिव की पॉजिटिव?
Sir negative.
नेगेटिव। तो अगर मैं डायरेक्टली ऐड करता तो वो तो उससे माइनस हो जाता ना, ऐड थोड़ा ना होता, हाँ या ना?
Yes yes sir.
बट मुझे टोटल डिस्टेंस ऐड करनी है तो मेरे को तो बढ़ा के ऐड करना है, तो मैं क्या करूंगा, ए में से x का निगेटिव, निगेटिव ऐड करूंगा, मतलब ए में मैं माइनस ऐड करूंगा जिससे कि x पॉजिटिव कहलाएगा। आया समझ में अब?
Yes sir.
ठीक है, a माइनस एक्स, ठीक है। मुकुल आप अपना माइक ऑफ कर लो, आपका माइक शॉर्ट हो रहा है शायद, आवाज़ खरखरा रही है।
ठीक है ना। चलिए तो ये हो गया बच्चों y square equal to minus four a x. So ये हो गई इक्वेशन इसकी y square equal to minus four x parabola की। डन।
Done sir.
चलिए अब देखते हैं इसके सारे पैरामीटर निकाल लेते हैं, इसके हाथ पैर पूरे। तो y square equal to minus four a x parabola इस तरफ जाएगा कुछ इस तरीके से। तो यदि मैं इसकी बात करूं इसके वर्टेक्स की, इसका वर्टेक्स होगा v is equal to zero comma zero. अगर मैं एक्सिस की बात करूं इसका एक्सिस, तो इसका एक्सिस अभी भी एक्स एक्सिस है, बट चेहरा बदल गया है negative x axis, but equation क्या होगा y equal to zero. X axis का equation y equal to zero. अगर मैं बात करूं इसके फोकस की, तो फोकस कितना होगा minus a comma zero. Yes और no?
Yes, sir. Yes, sir.
Okay, focus होगा इसका माइनस कॉमा जीरो। अगर मैं बात करूं फुट ऑफ डायरेक्ट्रिक्स की, डायरेक्ट्रिक्स का जो पैर है वो कहां पर होगा प्लस ए कॉमा जीरो, इसलिए जो डायरेक्ट्रिक्स का इक्वेशन बनेगा वो बनेगा इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिक्स, क्या बनेगा x equal to plus a और you can say x minus a equal to zero. Okay,
Yes, sir.
Yes sir.
Equation of directrix will be x minus a equal to zero. ये हो गया। और क्या बताते थे लेटस रेक्टम के एंड पॉइंट, तो लेटस रेक्टम के एंड पॉइंट निकालिए, तो एक एंड पॉइंट x का तो माइनस ए जिंदाबाद है, ऊपर का कितना आएगा बोलो ए कॉमा टू ए और इधर का minus a comma minus two a.
हाँ। Two A minus two A
चलिए तो लिख लो बेटा, L की वैल्यू आएगी कितनी, L के कोऑर्डिनेट आएंगे minus a comma two a और L डैश आएगा minus a comma minus two a, और दोनों के बीच की अगर दूरी निकालना चाहोगे तो दूरी हमेशा पॉजिटिव होती है, Answer four a.
four A.
Done.
Yes sir.
Yes, sir. Yes, sir.
चलिए तो ये हो गया आपका पैराबोला पूरे तरीके से, समझ गए ना, पैराबोला आपका हो गया है। चार पैराबोला होते हैं इस तरीके से। चलो अब देखते हैं आप लोग कितना समझ पाए हो पैराबोला को। ये रफ कर दूं मैं, इसका स्क्रीनशॉट ले लो बच्चों ऊपर वाला पार्ट का। डन बोलो इसके बाद,
Done, sir.
Done, sir.
Done. और ये वाला स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
Done, sir.
Done, sir.
Okay चलिए अब देखते हैं दो और पैराबोला बचे है ना, दो और पैराबोला बचे हैं वाई एक्सेस वाले। तो जल्दी से आपसे सवाल जवाब करेंगे हम। दो वाई एक्सेस वाले पैराबोला, एक पैराबोला बनेगा ऊपर की तरफ तो x का square equal to four a y. जब आप इसको बनाओगे सॉल्व करोगे तो x square equal to four a y.
Excuse me, sir.
Yes बेटा बोलो।
Sir, your screen is lagging.
Screen lag हो रही है। एक बार बेटा आप वो आप एक बार बेटा डिस्कनेक्ट होके फिर से जुड़ जाओ, मेरी तरफ से सब कुछ सही है भाई।
मेरे को नहीं हो रहा सर।
X square equal to four a y.
ठीक है,
Yes sir.
चलिए आ गई प्रियांशी? प्रियांशी आ गई? नहीं आई अभी। X square equal to four A Y, अगर मैं इसकी बात करूं बच्चों, आपको पता होगा इसका जो फोकस होगा वो होगा जीरो कॉमा ए, हाँ या ना?
Yes.
Yes sir.
चलिए बोलिए इसका वर्टेक्स क्या होगा?
Zero zero.
हाँ, एक्सिस क्या होगा?
Positive.
वाई एक्सिस, पूरा बोलिए वाई एक्सिस। एक्सिस इसकी क्या होगी? Y Axis.
Positive.
Y axis की इक्वेशन क्या होती है? X equal to zero. Clear?
Yes sir.
Yes sir.
Focus बोलिए, फोकस बोलिए,
और फोकस होगी इसकी zero comma A.
Zero comma A. Equation of directrix बोलो।
Sir.
यस बेटा,
सर इधर भी x is equal to zero ही होगा।
हाँ वाई एक्सिस है ना बेटा, वहां पे y इक्वल टू जीरो होता था, यहां पे वाई एक्सिस है। y इक्वल टू जीरो का मतलब x axis, y equal to
Okay sir.
Yes sir.
zero मतलब एक्स एक्सिस, और यहाँ पे क्या है वाई एक्सिस है। तो नाइन्थ क्लास में अपन ने पढ़ा है ना, वाई का इक्वेशन क्या होता है? X equal to zero.
Yes sir, I was confused.
क्यों? Okay, so equation of directrix बोलो बच्चों कितना होगा?
Y plus A equal to zero.
बिल्कुल सही, क्योंकि अगर ऊपर वाला पॉइंट जीरो कॉमा ए है तो नीचे वाला बनेगा जीरो कॉमा माइनस ए, मतलब equation of directrix y equal to minus a बोले तो y plus a equal to zero. बिल्कुल सही, डन।
बिल्कुल।
Yes sir.
Yes sir.
Okay, latus rectum के कोने देख लिए जाए जरा। ये देखिए यहाँ पे जाएगी लेटस रेक्टम, Yes my, ये लेटस रेक्टम गई है, इधर वाला बोलेगा एल और इधर वाला बनेगा एल डैश।
माइनस टू ए कॉमा ए और two A comma A.
चलो बोलो एल के कोऑर्डिनेट क्या होंगे?
Two A comma A.
Two A comma A, बिल्कुल सही। और एल डैश के कोऑर्डिनेट क्या होंगे?
Minus two A comma A.
Minus two A comma A.
बिल्कुल सही, minus two A comma A. और दोनों के बीच की डिस्टेंस की यदि बात की जाए L L dash equal to कितना?
Four A.
फोर ए।
Four A.
ठीक है, बन जाएगा ना।
Four. Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
चलिए अब इतना आपने बता दिया है, मतलब लास्ट वाला पैराबोला भी आप लोग बड़े आराम से कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है ना। तो यहाँ पर बच्चों आपके सिलेबस का जो पैराबोला होता है इसकी थ्योरी पूरी फिनिश होती है।
कर लिया sir.
अब फटाफट आइए न्यूमेरिकल पे और पूरे न्यूमेरिकल बिल्कुल स्पीड के साथ लगा डालिए। 11.2 के पूरे क्वेश्चन एक तरफ से लगाइए, ओके, बन जाएं जितने बन जाएं ठीक है, जो ना बने मुझसे पूछते जाइए, ठीक है ना। सारे न्यूमेरिकल्स बहुत ही ईजी हैं, आपसे ज़रूर बन जाएंगे।
Yes sir.
चलिए स्टार्ट कर दीजिए।
Yes sir.
लास्ट क्वेश्चन में थोड़ा उसने लास्ट में एक चीज बदल दी तो उसको समझ रहे हैं।
ओके, बाकी सभी के आंसर आ गए?
सबके आंसर आ गए।
बहुत बढ़िया।